नमस्कार, वे चंचल जैन, कुकिंग मनुरें जैन में आप सभी का स्वागत है, आज मैं बनाने जा रही हूँ, इडिया पंप और पुर्मा, वो मदरास तमिल नाड साइड में ज्यादा बनता है, आईए देखते हैं, एक लीटर, एक लीटर पानी हम उबालने रदिये हैं, इसमें थोड़ा सिक, पापड़खार जालेंगे, थोड़ा सिकी डालना है, ज्यादा ने, पाउर तीस्पूंच होता, और नम्मक एक तीस्पूंच, स्वाज अंशार नम्मक डालना है, पानी को अच्छा उबलना है, उबलने के बाद में हम चावल का आटा मिक्स करेंगे, उबलना चाहिए, इडिया पम के लिए, अब हम गैस बन कर रहे, इसमें थोड़ा थोड़ा चावल का आटा डाल के मिक्स करना है, इस तरह से काठा बना के रखना है, अब इसको हम 15 मिनिट तक ढखकन देके रख देंगे, हमारे इडिया पम का पानी उबल रहा है, जब तक हम गुर्मे की तैयारी कर लेते हैं, गुर्मे के लिए हमने 22 गाजर आलू, इस तीन चीज काटके रखा है, और अब निक्सी में एख़ोड़े टमाते, खोप्रा, खोप्रा, उदीना, हरी मिर्ची और धनिया पत्ता लिया है, उसको भी हम अच्छे से पीस लेंगे, दाल दे हमने, इस तरह से हमने पीस लिया है सब चीज, अब इसमें निकाल देंगे, अब इसमें निकाल देंगे, हमने थोड़ी सी कराई, थोड़ा जीरा बबार में, एक पेज पत्ता, लाग में जी, एक लोंग को पिलाई जी, अब इसमें हम प्याज और लसन दालेंगे, हमने बगार में इसलिए नहीं दाले, उसकी स्मेल बहुत तिक हो जाएगे, इसलिए नहीं डाले, कुर्वा, दो चमज दनिया डाल रहा है, दनिया पॉड़ा दाल देंगे, अब जो हमने पीज के रखा था, पुदीना पत्ता, दनिया पत्ता, खोप्रा, हरी मिर्ची, ये सब हम इसमें मिक्स कर देंगे, और एक टमाटा, आदा टीज कर देंगे, इसको नमक डाल रहे हूं, स्वाद अनुसा, थोड़ा से पारी डाल रहे हूं, तप्छा तेल छोड़ दिया, उपर, जब तक हमारे को उबालना है सबजी, इडिया पम बनाने के लिए, हम ये बारिक जाली है, हम ने ये बारिक सांचा होता वो ही है, ये बारिक सांचा लिए, इसके अंदर हम रखोंके, इडिया पम का आटा पर भरींगे, कड़ाई के अंदर आन तर हमने पानी डाल के ग्रगा रख दिया है इसके अंदर हम इडिया नहीं बना के उसके अंदर रखेंगे इडियापं का आठा है इसको 15-15 मिनिट हो घया है आप इसमें डालेंगे कर अब बालें के विभि दतायो तो कह 흥 से अब बड़ाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओ तो हम इसमें इस्टीम होने के लिए लग देंगे इसके ओपर ड़कन लगा रहा है को और आप चाहे तो इस तरह चोटे भी बना सकते है थाली में रखके बना सकते है इतली के सांचे में बना सकते हैं किसी में भी आपिना सकते हैं 10 मिनिट में आपका रेडी वी हो जाता है यह हमारा तैयार है रिया पाम, पुर्मा, कारम पोडी चाहे तो आप इलाइची का पौर्डर दालके उसके उपर घी डालके, शक्कर दालके भी खा सकते है नारील का दूत दालके भी खा सकते है कि अच्चोर नहीं प्याद करना है और रगाना है और रहिंगे प्रिज़ कि अपाना है और रहीं और रहा है